अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सरहा असगर। मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Chaukhat kahani में एक अनोखी क्रिएशन। आपने Ambreen की हर क्रिएशन देखी है जिसने घर का कोई ना कोई कोना बहुत हसीन बनाया है। उस कोने की कहानी लिखी गई है, लेकिन आज जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ ना, वो कोई कोना नहीं है, बल्कि एक मुकम्मल आशियाना है। तो चलिए आए देखते हैं।
कहते हैं मेरा घर मेरी जन्नत, लेकिन दुनिया में घर को जन्नत बनाने का फ़न औरत के हाथ में है और वो घर के कोने-कोने को अपनी मोहब्बतों से सजाकर एक हसीन आशियाने का रूप बना देती है। Ambreen का आर्ट एक ऐसी ही औरत की नज़र रखता है जो घर को सजाते हुए, उसे निखारते हुए मोहब्बत, ममता, वफा के सारे जज्बात की मानिंद है। ये उजड़ा हुआ, बिखरा हुआ, उखड़ा हुआ पेंट और टूटी फूटी दीवारों का घर अब Ambreen के पास प्रोजेक्ट की सूरत में आया तो उन्होंने घर को अपने आर्ट की नज़र से आशियाना बना दिया। बेडरूम्स में किन रंगों का इस्तेमाल होगा, लाउंज और डाइनिंग में कहाँ कौन सा कोना कैसा ख्वाब नज़र आना चाहिए, ये घर उसका मुंह बोलता सबूत है। सच ये है कि अगर घर की दीवारें आपसे बात ना करें तो उस घर में बसना भी अच्छा नहीं लगता और Ambreen के आर्ट ने इस घर को ज़बान दे दी, अनकहे लफ्ज़ों की ज़बान।
अस्सलाम वालेकुम Ambreen।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है सर आप?
ठीक ठाक। मैं तो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हूँ क्योंकि जो मैंने पहले की पिक्चर्स देखी और हम देख रहे हैं उससे तो मुझे देख के लग रहा है कि यहाँ रहना ही मुश्किल होगा, लेकिन आपने इस घर का नक्शा ऐसे बदल दिया है, कैसे किया आपने?
सर मैं भी जब पहली दफ़ा इस घर में गई थी ना तो मुझे भी यही हुआ था कि इस ये बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन है। और जिन्होंने मुझसे काम करने को कहा था उनका ये था कि इस्लामाबाद में सेटल फैमिली है और उनके जो घर के हजरात थे मेल पर्सनल, उनको कराची शिफ्ट होना था अपने बिज़नेस के लिए और उन्हें थोड़े अरसे के लिए, कुछ सालों के लिए घर रेंट पे लिया था।
ठीक है,
रेंट पे होने की वजह से हम इसमें ज़्यादा काम सीलिंग पे, वॉल्स पे नहीं करवा सकते थे। उनकी रिक्वेस्ट मेरे पास ये थी कि एक सिंपल सा एक ऐसी जगह बना दें जो प्रेजेंटेबल हो, क्योंकि मीटिंग के लिए लोग आएंगे और रेंट का घर है तो हम इस पर ज़्यादा पैसे वेस्ट नहीं करेंगे।
नहीं कर सकते।
लेकिन जो इसके साथ furniture था जो ऑलरेडी वहाँ रखा हुआ था, तो उनकी रिक्वेस्ट थी कि आप देख लें, अगर बहुत डैमेज है तो हम इसका नया रिप्लेस कर देंगे। लेकिन मुझे एज एन आर्टिस्ट जितनी चैलेंजिंग सिचुएशन होती है उतना ही मज़ा आता है। मैंने उसी के ही पुराने furniture को जो किसी के भी नज़दीक उसको बस उठा के फेंक देना है, उसी को एक दोबारा नई लाइफ दे के वहाँ दोबारा सेट।
तो आपने बिल्कुल ख़र्चा नहीं करवाया, आपने सब मतलब इतना नहीं करवाया कि वो नया furniture आता, आपने सब रीयूज़ किया उसको।
कम से कम, हाँ, makeover हुआ है। हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, सारा makeover है furniture.
वाह। और हर कमरे की थीम अलग है, इसके बारे में मुझे बताएं कुछ।
जो इसमें मास्टर बेडरूम था, जब हमने देखा तो जिन जो पहले इस्तेमाल कर रहे थे उन्होंने बहुत वॉलपेपर लगाए हुए थे। एक वॉल पे फ्लोरल था, एक पे बड़ी बड़ी लाइंस थी, पिंक शेड था आ, मुझे वो बिल्कुल नहीं पसंद आ रहा था। वॉलपेपर्स मुझे बहुत पसंद है, मगर मेरी ज़रा डिफरेंट चॉइस होती है। तो हमने उसको सिंपली एक बेज कलर में किया, जो बहुत बड़ा वाइट बेड सेट था, तो क्योंकि उस वो बहुत ह्यूज लुक था, उसको हमने थोड़ा पिस्ताशियो ग्रीन कलर किया और उसके अंदर जितनी कार्विंग और डिफरेंट कलर ऐड हुए थे हमने उसको इन्हेंस नहीं किया, हमने उसको एक ही कलर में कर दिया ताकि उसका जो एक बहुत बड़ा मैसिव लुक है वो थोड़ा सा कम हो जाए।
वो थोड़ा कम हो जाए।
अ, कमरा छोटा इतना बड़ा नहीं था तो हमने उसको उस तरह से हाइड किया। और पर्दे भी हमने बहुत दीवारों से मैच करते हुए ही रखे ताकि एक लुक जो है वो बहुत स्पेशियस और कंफर्टेबल लुक आए, क्योंकि यहाँ पर ये जब सारा दिन काम करके आके रेस्ट करेंगे तो एक बहुत अच्छा सूदिंग सा माहौल हो जाए।
यस सूदिंग इफेक्ट मिले। वो बहुत सारे कलर्स या बहुत ब्राइट कलर्स में नहीं हो सकता, वो आपको एक सटल पेस्टल कलर्स में ही मिल सकता है।
हम्म। हाँ। पेस्टल कलर्स में थे, हाँ।
यस अच्छा, अब आप मुझे बताएं कि दीवारों के कलर्स भी कुछ कहते हैं, तो आप जब दीवार पेंट करवा रही थी या आपने सोचा कि ड्राइंग रूम या डाइनिंग को हम किस तरीके से मुख्तलिफ़ करें, उस लिहाज से आप मुझे बताएं।
जैसे दो बेडरूम्स में एक में बेडरूम सेट वाइट है तो उसमें हमने थोड़ा सा डिफरेंट टोन दिया है दीवारों में, और दूसरे बेडरूम में जो सिंगल बेड था, यकीन करो सिरा उसका सिर्फ सामने का फ्रेम और जो बैक साइड का फ्रेम है वही बचा था, बाकी पूरा डैमेज था। और हमने उसको उसका सिर्फ फ्रेम थोड़ा सा रीसेट करके उसे एक बहुत अच्छा डार्क ओलिव ग्रीन कलर है, थोड़ा ब्राउनिश ग्रीन है, बड़ा डिफरेंट सा यूनिक सा कलर, उसका हमने उसको रिपेयर करा, उसको वो पेंट किया। और उसके साथ जो मैंने चेयर्स बनाई हैं उस पर मैंने बहुत ब्राइट कलर का प्रिंटेड फैब्रिक लगाया है ताकि एक बिल्कुल डल लुक भी ना आ जाए।
हम्म।
और छो-, कमरा बहुत छोटा था तो उसके लिहाज से हमने उसमें कुछ creativity ऐसी की है कि एकदम आप जब कमरे में एंटर हो तो कलर्स भी अट्रैक्ट करें, हाँ अच्छे भी हों, रिलैक्सिंग भी हो और कमरा भी बहुत अच्छा खूबसूरत दिखे, क्योंकि कमरा बहुत छोटा था।
अट्रैक्ट बहुत छोटा था। और मुझे आप डाइनिंग और ड्राइंग इन रूम की
हाँ, डाइनिंग रूम और जो ड्राइंग है वो उनका यूनाइटेड था, एक ही एक ही उसमें था, लेकिन जो उसमें सोफ़ा सेट रखे हुए थे वो वेलवेट के पुराने रेडिश मरून कलर में थे, जो कि आप उसको बहुत रेड कलर को तो बहुत आप जो है ना सोच समझ के ही क्रिएट कर सकते हैं, मतलब बहुत खूबसूरत चीज़ है, मगर आप उसमें बहुत आपको फिर creativity करनी होती हाँ, तो हमने उसको उसकी सोफ़ा की पूरी लुक चेंज की, आ, पूरी लुक बिल्कुल डिफरेंट कर दी।
यस आप बहुत ज़्यादा you can not play with it.
उसमें हमने डार्क ग्रे कलर दिया, आ, साथ में जो छोटा सा एक सिंपल दीवान या सेटी साइड होती है उसमें हमने थोड़ा गोल्डन ब्राउन टच दिया है।
Yes.
और उसी के साथ हमने जो डाइनिंग एरिया है उसमें हमने ग्लास टेबल टॉप थी जो कि वो भी पुरानी ही लेफ़्ट ओवर थी, तो हमने उसको उसी तरह रहने दिया, लेकिन हमने उसके कवर्स में बहुत अच्छी कलरफुल creativity कर दी ताकि वो हाइट भी हो जाए और उसकी टॉप जो है उसको हम हर दफ़ा नया क्रिएट कर सकते हैं कि जैसे अगर हमने हम उनको दे भी देंगे तो वो ख़ुद देख लेंगे कि हम नेक्स्ट टाइम भी उसको कितनी मज़ीद creativity दे सकते हैं।
ओके। और नया भी लगे। तो डाइनिंग और ड्राइंग रूम बिल्कुल साथ था, तो आपने कलर बिल्कुल दीवारों का साथ रखा या इनको अलग अलग थोड़ा डिवाइडेड किया?
हमने दीवारों में ग्रेश ब्लू रखा है, सॉरी लेवेंडर ब्लू रखा है, आ, वो बड़ा यूनिक सा बहुत खूबसूरत कलर है।
और ऐसे लोग करवाते नहीं हैं ड्राइंग रूम और डाइनिंग में।
हाँ हाँ, हमने उसको लेवेंडर ब्लू रखा है और सोफ़ा सेट हमारे ग्रे हैं, लेकिन जो हमारी डाइनिंग साइड है उसमें बहुत कलर्स हैं। उसमें टॉप पे भी हमने बहुत कलर्स ऐड किए हैं, पिंक है, येलो है, ग्रीन, ऑरेंज, काफ़ी कलर्स हमने यूज़ किए हैं ताकि आप जब खाना खाने बैठो तो वो सारे कलर्स आपके साथ जो है वो एनर्जी में शामिल शामिल हो।
अच्छा, जब हम घर डेकोरेट कर रहे होते हैं तो हम काफ़ी चीज़ों का ख़याल नहीं रखते जो इम्पोर्टेंट होती हैं, जिनका रखना चाहिए।
हम्म।
तो वो क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं घर डेकोरेट करते हुए, ये बताएं।
मेरे ख्याल से सिंपल चीज़ें होनी चाहिए, कम से कम होनी चाहिए, वेंटिलेशन अच्छी होनी चाहिए, सनलाइट आनी चाहिए, इंडोर प्लांट्स बहुत ज़रूरी हैं। कोरोना के बाद से अब तो वेस्ट में हर जगह डॉक्टर रिकमेंडेशन है कि इंडोर प्लांट्स होने बहुत ज़रूरी है, स्पेशली बेडरूम्स में होने।
यस।
और जब उन्होंने स्टडी की तो उन्हें पता चला कि जो इंडोर प्लांट्स हैं उनकी सबसे बड़ी बात यह कि वो ऑक्सीजन की बहुत ज़बरदस्त कमरे में जो है वो प्योरीफाई करते हैं, आपका मूड बिल्कुल चेंज हो जाता है जहाँ आपकी अच्छी ऑक्सीजन जो है ना सप्लाई हो।
Purification.
तो ये चीज़ें होनी चाहिए। मैंने देखा है बहुत सारे लोग डेकोरेशन पीसेस की एक दुकान खोल देते हैं ड्राइंग रूम में और सिटिंग एरिया में, कि इतनी डेकोरेशन डाल देते हैं कि जो जो उन्हें पसंद आ रही है वो ला के रख देते हैं, और थोड़ी डार्कनेस भी होती है।
यस। यस।
आ, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, आ, क्योंकि हर चीज़ आपकी जो है ना मूड से, एनर्जी से बहुत ज़्यादा रेजोनेट करती है।
यस।
जितना सन एनर्जी आपके घरों में आएगी, पुराने घरों के आर्किटेक्चर में आप देखेंगे कि स्पेशली वो लोग ख्याल रखते थे कि सनलाइट क्रॉस हो, वेंटिलेशन हो, मुस्तकिल एयर जो है, हाँ, ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है।
यस। उससे बैक्टीरियाज भी मरते हैं,
तो छोटी सी टिप है कि छोटी चीज़ें हों, सिंपल चीज़ें हों, कुशादगी, छोटी जगह में भी कुशादगी नज़र आए।
लेकिन काम क्यों? जब आपने घर पूरा बनाया तो जब आपने उन्हें प्रेजेंट किया, एक होता है ना आखिरी लुक जब आप देते हैं घर वालों को, तो जो घर वाले या जो भी उनका सेटअप था, उनका क्या रिएक्शन था?
हाँ, बिल्कुल हैरान हो गए थे क्योंकि जब उन्होंने, क्योंकि वो कराची नहीं आए थे और उन्होंने तस्वीरें मुझसे मंगवाई थी कि वो घर कैसी हालत में हमें ज़रा दिखा दें। तो जब उन्होंने देखा तो उन्होंने तो मना कर दिया था, अब दूसरा घर हम ले लेते हैं, ये शायद ना इतना नहीं हो सकेगा। लेकिन मैंने कहा नहीं, आप मुझ पर भरोसा रखें, इंशाअल्लाह ये घर भी ऐसा ही हो जाएगा कि आपको अच्छा लगेगा यहाँ रहना, जितना भी आपका टाइम यहाँ पे। और लिटरली वो बहुत खुश हुए घर को देख के, क्योंकि उनके फादर भी उनके साथ आ रहे, एक डेढ़ महीना रहना है उन्हें और उनकी थोड़ी मूवमेंट में इशू है, तो हमने उनका बेडरूम सेट नीचे ही बनाया है, तो उसमें उनका ख़ास ख्याल भी रखा हुआ है कि उनकी स्पेशली मूवमेंट के हिसाब से।
ओके। नीचे। तो वो तो स्पीचलेस हो गए होंगे बिकॉज़ मैं खुद स्पीचलेस हूँ कि आप एक ऐसा furniture जो बिल्कुल ज़ाया हो चुका है, आप कैसे उसे लेके एक नया बना सकते हैं, एक नई क्रिएशन कर सकते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा, मैं एक क्वेश्चन पूछूंगी। बड़े घरों में आप घर इसलिए लेते हैं कि आपको बहुत शौक होता है कि आप स्विमिंग पूल बनाएंगे, बेसमेंट में भी होना चाहिए, बाहर भी होना चाहिए।
हम्म।
पहले तो आप मुझे बताएं कि कहाँ होना चाहिए घर में स्विमिंग पूल। एक तो उसकी क्लीनलीनेस का बहुत ख्याल रखना चाहिए, और अगर आप बना रहे हैं तो सिक्योरिटी का क्या ख्याल होना चाहिए।
अच्छा सिरा, जैसे मैंने अपने घर में टेरेस मुझे बहुत पसंद है, लेकिन टेरेस का मसला ये होता है कि सामने वाले घर का सामना हो रहा है क्योंकि वहाँ गार्ड बैठे हुए हैं, चौकीदार बैठे हुए हैं। और टेरेस में आप आ, मेरी फेवरेट जगह है, अगर वहाँ पे आप बैठें शाम के वक्त, कराची का मौसम तो ऐसा है कि शाम आप टेरेस में गुजार सकते हैं, तो उस चीज़ को कवर करने के लिए मैंने बैम्बूज़ लगाए, बैम्बूज़ की सराउंडिंग की और फिर उन बैम्बूज़ को भी कलर किया, उनको ग्रीन टच दे के साथ में मैंने बहुत सारे फ्रेश प्लांट्स ऐड कर दिए और वहाँ पर मैंने बेंचेस और सोफ़ाज़ और वो उसकी एडिशन कर दी।
ठीक है। ठीक है।
स्विमिंग पूल के लिए भी आप ये कर सकते हैं कि अगर आपकी बैकयार्ड में जगह है लेकिन आपको ये डर है कि सामना ना हो, आप वहाँ बैम्बूज़ लगा सकते हैं। वहाँ पे आप वुडन की एक ऐसी जाली लगा सकते हैं जहाँ से हवा भी वेंटिलेट हो सकती है और आपका सामना ना हो। उसमें आप अपनी कुछ भी creativity कर सकते हैं, चाहे आप टेम्प्रेरी स्विमिंग पूल रख लें या वैसे बिल्डिंग कर लें।
ये तो बहुत या या डमी रख लें जो लोग आजकल रखते भी हैं घरों में।
हाँ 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 बिल्कुल।
थैंक यू सो मच. आप कोई भी लास्ट कोई टिप देना चाहती हैं अपने ऑडियंस को घर के डेकोरेशन के हवाले से तो प्लीज़ दें।
अ, अपने घरों के अंदर अ, प्यार और मोहब्बत से creativity ऐड करें। कोई भी चीज़ डिस्कार्ड नहीं होती क्योंकि हर चीज़ एनर्जी है। एनर्जी ना क्रिएट होती है ना ख़त्म होती है, ट्रांसफॉर्म होती है।
यस,
तो ट्रांसफॉर्मेशन हमें अपने अंदर भी सीखनी चाहिए, अपनी चीज़ों में भी हम उन्हें ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, एक नई ज़िंदगी दे सकते हैं। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन का बहुत इंपॉर्टेंट लेसन मैंने आर्ट्स में सीखा और वही मेरी ज़िंदगी में आया कि हम हर चीज़ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं।
और वही इल्म आप आगे बांट रही हैं। <laughs> Thank you so much Ambreen. हम वेट करेंगे कि नेक्स्ट एपिसोड में आप और क्या क्रिएशन लेकर आ रही हैं। Thank you so much.
अल्लाह हाफ़िज़।
बहुत मुश्किल है घर को आशियाना बनाना और उस आशियाने को मोहब्बत का पैकर बनाना, लेकिन Ambreen का art इससे खूब वाकिफ़ है। तो मैं आप लोगों के लिए अगली एपिसोड में Ambreen की एक और क्रिएशन लेकर आऊँगी Chaukhat kahani पे। उसके लिए इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़।